शाह एन अपनी छोटी बहन की ड्रेस पहन रहा है, वो लड़का है और उसने एक छोटी ड्रेस पहनी है। शाह एन लड़की बनना चाहता है, क्या अजीब है। शाह एन तुमने मुझे धक्का देने की हिम्मत कैसे की? तुम क्रेजी हो गए हो, मुझसे माफी मांगो। अदर बॉयज तुमने इसे पहनने का फैसला किया और तुम लोगों को इसके बारे में बात करने से नहीं रोक सकते। शाह एन मैं क्या पहनता हूँ, यह तुम्हारा काम नहीं है। आह, उसने मुझे काट लिया, मुझे काट लिया, उसे मार डालो। क्या तुम्हें मेरी मदद चाहिए? तुम कौन हो? ओह मेरे भगवान, भागो, एक पागल हमें मारने की कोशिश कर रहा है। पागल? धन्यवाद, तुम वास्तव में अच्छे दिख रहे हो और वो ड्रेस भी तुम पर सूट करती है। क्यों वो अचानक मेरी तारीफ कर रहा है? वो मेरा मजाक उड़ाने वाला तो नहीं है, है ना? क्या तुम मेरी दुल्हन बनोगे? दुल्हन? क्या वो सोचता है कि मैं लड़की हूं? क्या लड़के ड्रेस नहीं पहन सकते? नहीं, क्यों मैं उसी आदमी से शादी करूं जो ड्रेस बनाता है? मैं सीख सकता हूं, नहीं का मतलब नहीं। और मेरा पीछा मत करो। उसके बाद मैंने उसे फिर कभी नहीं देखा। बाद में कई कारणों से अपनी अनोखीता को छिपाने के लिए मैं महिलाओं के कपड़े के विषय के प्रति संवेदनशील हो गया। मैं कॉलेज गया। मैं बस एक साधारण लड़का था जिसका दूसरों की नज़रों में लड़की की तरह कपड़े पहनने से कोई लेना देना नहीं था। जिन्नाह विश्वविद्यालय कला भवन। मैंने तुम्हें बताया था कि मैं महिला भूमिका नहीं निभाऊंगा। अध्यक्ष ने मुझे पहले वादा नहीं किया था। नाटक क्लब गतिविधि कक्ष। अगर तुम क्रॉसड्रेस करोगे तो यह अधिक ध्यान आकर्षित करेगा। इसके अलावा तुम बहुत प्यारे दिखते हो, इसलिए अगर तुम ड्रेस पहनते हो तो अजीब नहीं लगेगा। यह बहुत लड़की जैसा है, मैं इसे नहीं पहनूंगा। अगर तुम चाहते हो कि मैं इतनी सारी लोगों के सामने ड्रेस पहनूं तो मैं उनकी नज़रों में नग्न होने को प्राथमिकता दूंगा। शाह एन, प्रथम वर्ष का छात्र, नाटक क्लब का सदस्य, प्रदर्शन कला विभाग। ठीक है, मुझे उम्मीद नहीं थी कि तुम्हें यह विचार इतना बुरा लगेगा। मैं इसे स्क्रीन राइटिंग टीम के साथ चर्चा करूंगा। फूली, स्क्रीन राइटर, नाटक क्लब का सदस्य, स्क्रीन राइटिंग विभाग। शाह एन चारों ओर देख, क्या आस पास कोई नहीं है? अरे लो, यह कृपया मुझे शाह एन को समझाने में मदद करो। उसने महिलाओं के कपड़े पहनने से मना कर दिया है। मैं स्क्रिप्ट को फिर से नहीं लिखना चाहता। चूंकि तुमने ही उसे लाया था तो तुम्हें उसे मनाने की जिम्मेदारी लेनी चाहिए। महिलाओं के कपड़े।
ओह, तो यह हमारे प्यारे शाह एन के बारे में है। यह आसान होगा, मैं बाद में उसे मनाने जाऊंगा। मैंने लगभग स्क्रीनराइटर को याद किया। हमारा विभाग आज रात मिल रहा है, क्या तुम हमारे साथ शामिल होना चाहते हो? मुझे कॉस्ट्यूम विभाग की मिलन में कोई दिलचस्पी नहीं है। अलविदा, मैं जा रहा हूँ। मेरे प्रिय, क्यों नहीं हम आज रात कराओके के लिए जाते? हाँ, यह अच्छा लगता है और यह तुम्हारा ट्रीट है। निर्देशक निर्देशक, मेरे पास और भी काम है, इसलिए मैं तुम्हारे साथ शामिल नहीं हो सकता। क्या वह नहीं जाएगा? अरे शियाजुओ, कृपया एक बार मेरी मदद कर दो, सभी तुम्हारे लिए जा रहे हैं। मुझे माफ करना, मैं लगभग भूल गया था कि इसे ले जाऊं। यह बंद है। मुझे लगता है कि मैंने उसे पहले कहीं देखा है। तुम गलत कमरे में हो। मैंने वो ड्रेस बनाई थी। मैं इसे अभी उतार दूंगा। बस अपने हाथ हटा लो। नहीं, पाँच मिनट बाद। तुम क्या कर रहे हो? मैं बस इसे और देखना चाहता था। क्या? मुझे लोलिटा स्टाइल आउटफिट बनाना बहुत पसंद है, लेकिन मैंने कभी सही व्यक्ति नहीं पाया जो उन्हें पहने। अगर तुम्हें पसंद है तो तुम मेरे घर आ सकते हो और दूसरे भी देख सकते हो। मैंने कभी नहीं कहा कि मुझे यह पसंद है, मैं बस मैंने सोचा कि यह एक कॉस्ट्यूम है, इसलिए मैंने इसे थोड़ी देर के लिए पहना। मुझे इस तरह के कपड़े पहनना पसंद नहीं है। क्या ऐसा है? क्यों वो रो रहा है? तुम पहले व्यक्ति हो जिसने मेरे बनाए कपड़े पहने हैं। अरे मत रो, वो और भी रो रहा है। क्या यह मेरी गलती है? मैं मैं लोलिटा कपड़े पहनूंगा जो तुमने बनाए हैं, लेकिन तुम किसी को भी मेरे महिलाओं के कपड़े पहनने के बारे में नहीं बताओगे। डरिए मत, मैं किसी को नहीं बताऊंगा। यह अच्छी बात है। जो आदमी हाथ पकड़ रहा था वह अपना हाथ छोड़ नहीं पा रहा था। शाह एन ने पूछा, क्या कुछ और है? दूसरे आदमी ने कहा, क्या आप मेरे घर आ सकते हैं? मेरे पास और भी सुंदर लोलिता कपड़े हैं। शाह एन ने उसे मना कर दिया। कितने बजे हैं? हमें अभी क्यों जाना है? दूसरे आदमी ने सोचा और कहा। हाँ, तुम सही कह रहे हो, लेकिन अचानक शाह एन ने कहा, अगर तुम्हें जाना है तो जल्दी करो। दूसरा आदमी यह सुनकर हैरान रह गया। इस बीच दो लड़कों ने एक दूसरे से नाम पूछा। मेरा नाम शाह एन है, तुम्हारा नाम क्या है? जिया जो जिया का मतलब गर्मी और जो का मतलब सहायता है। यह एक अच्छा नाम है। यह बहुत भरोसेमंद लगता है। भरोसेमंद। तो यही है जहां तुम रहते हो। यह स्कूल के बहुत पास है।
यह जगह बहुत बड़ी है, स्कूल के डॉर्म में कपड़ों के लिए कोई जगह नहीं है, इसलिए मैंने जुओ ने सोचा, क्या मुझे भ्रम हो रहा है कि वह पहले से छोटा है? शाह एन ने पूछा, तो यही कारण है कि तुम यहाँ शिफ्ट हो गए। क्या तुम यहाँ अकेले रहते हो? जुओ नीचे झुककर पूछता है, क्या तुमने एलिवेटर शूज पहने हैं? तुम्हारे पैर का साइज छत्तीस है, तुम उनतालीस साइज के जूते क्यों पहनोगे? अचानक शाह एन ने जुओ को लात मारी और कहा, सॉरी, मुझे गुदगुदी होती है। उसी समय शाह एन ने ऊपर देखा और कहा, तुम्हें नाक से खून बह रहा है, जल्दी से लेट जाओ। सॉरी सॉरी, क्या मैंने तुम्हारी नाक पर लात मारी? चूंकि पुरुषों के लिए न्यूनतम जूते का साइज अड़तीस है, मैं बच्चों के साइज के जूते नहीं पहन सकता। एलिवेटर शूज पहनना सामान्य है और मेरे सिर्फ पाँच सेंटीमीटर ऊंचे हैं, हालांकि मैं लंबा आदमी नहीं हूं। मुझे लगता है कि मैं तुम्हारे लोलिता कपड़ों के लिए पर्याप्त हूं, जुओ ने सोचा। पैर की लंबाई तेईस है, ऊंचाई एक सौ साठ है, यह सही साइज है, जुओ ने कहा। अब तक मैं इन्हें खुद बना रहा हूं, किसी ने इन्हें पहले नहीं पहना है, इसलिए मुझे पहनने वालों के साइज के बारे में पता नहीं है। इस कारण से मैंने इन्हें सोलह मीटर के पुतले के साइज और छत्तीस साइज के जूतों के साथ बनाया है। शाह एन ने पूछा, क्या ये सब आपने खुद बनाए हैं? हाँ, क्या आपको यह अजीब लगता है? वाह, यह भी अच्छा है जियाजुओ, तुम जीनियस हो। मैं इन्हें सारे घर ले जाना चाहता हूँ। इस डिज़ाइन को देखो और इस रंग संयोजन को, यह बनावट और यह कारीगरी, ऐसा लगता है जैसे मैं एक बारोक बगीचे में बैठा हूँ, एक नरम लट्टे का स्वाद ले रहा हूँ और कमल के पत्तों के किनारे पर छिड़के गए प्रकाश के धब्बे गुलाबों द्वारा सहलाए जा रहे हैं। क्या मैं इसे पहन सकता हूँ? यह सच है कि कपड़े आदमी को बनाते हैं, जो की आंखें चमक उठीं। उन्होंने कहा, बहुत प्यारा हो, देर हो गई, मुझे वापस जाना है, जिप फंस गई है, चिंता मत करो, मैं कर दूंगा। जुओ, क्या हुआ? क्या तुम्हें फिर से नाक से खून बह रहा है? नहीं, मैं ठीक हूं, मुझे देखने दो, जुओ ने सोचा। शाह एन की तरफ देखने की हिम्मत नहीं कर सकता। तुम्हारा चेहरा लाल हो गया है, क्या तुम्हें अस्पताल जाना है? नहीं, मैं ठीक हूं, मुझे बस कुछ नींद की ज़रूरत है और मैं ठीक हो जाऊंगा। मैं अभी भी तुम्हारे बारे में चिंतित हूं, क्या मैंने तुम्हारी नाक में वास्तव में लात मारी? ओ, क्यों न तुम मेरे साथ रहो।
शाह एन ने सोचा कि यह स्कूल का समय है, इसलिए वह घर नहीं जा सकता। उसने ज़ो से पूछा, क्या तुम्हें बुरा लगेगा अगर मैं यहाँ रुक जाऊँ? ज़ो ने तुरंत कहा, नहीं, मुझे कोई आपत्ति नहीं है। ज़ो ने कहा, मैं यहाँ अकेला रहता हूँ, इसलिए तुम भी यहाँ रह सकते हो। मेरे पास एक बड़ा कमरा भी है। शाह एन ने पूछा, लेकिन बदलने के लिए कपड़े? ज़ो ने उत्तर दिया, मेरे पास नई अंडरवियर और साफ पजामा है। शाह एन ने कहा, फिर कृपया इनकार करना मुश्किल है। ज़ो ने कहा, मुझे खुशी है कि मैं मदद कर सकता हूँ। शाह एन नहाने के लिए गया और बड़बड़ाया, मैंने लंबे समय से नहाया नहीं है, यह बहुत आरामदायक है। मेरी त्वचा थोड़ी सूखी है, अगर मैं मॉइस्चराइजर लगा सकता तो यह परफेक्ट होता। ज़ो, मैं हो गया, सभी दरवाजे बंद हैं। शाह एन ने ज़ो से पूछा, क्या तुम्हारी नाक ठीक है? और उसने ज़ो को ढूंढने की कोशिश की और दरवाज़ा खटखटाया, क्या तुम वहां हो? अरे, मैं आ रहा हूं, लेकिन दरवाज़ा खुला है। उसने दरवाज़ा खोला, लेकिन जो उसने देखा वह डरावना था। वहां एक हाथ था जो गुड़िया के हाथ जैसा था। वह डर गया। शाह एन ने दरवाजे से झांकने की कोशिश की। उसने सभी कपड़े और कुछ गुड़ियाएं देखी। वह डर गया। इस बीच उसने ज़ुओ की आवाज़ सुनी, क्या तुम गलत कमरे में जा रहे हो? शाह एन ने कहा, माफ करना, और भाग गया। लेकिन ज़ुओ ने समझाया, यह वह जगह है जहां सामान रखा जाता है, तुम्हारा कमरा वहां है। शाह एन इतना डर गया कि उसने कहा, शुभरात्रि। शाह एन, तुम्हारे बाल अभी तक सूखे नहीं हैं। नहीं, धन्यवाद। शाह एन ने तुरंत इनकार कर दिया। उसने कहा कि उसे इसकी जरूरत नहीं है। ज़ो ने कहा, फिर जल्दी सो जाओ। ज़ो ने बहुत लंबे समय तक देखा। उसने आशा की कि शाह एन दरवाज़ा खोलेगा। दूसरी ओर शाह एन ने सोचा, मैं लापरवाह था, मैं किसी अजनबी के घर में रात कैसे बिता रहा हूँ? क्या होगा अगर वह कोई विकृत लोलीकॉन है? वह धीरे धीरे चला। वह अभी भी सो रहा होगा, है ना? बिना अलविदा कहे जाना अच्छा विचार नहीं है, इसलिए मैं एक नोट छोड़ दूंगा। उसने अपने जूते उठाए और जाने लगा, लेकिन अचानक ज़ो आया और पूछा, क्या तुम जा रहे हो? उसने शाह एन से कहा, मैं तुमसे यह पूछने वाला था कि यह ड्रेस और विग पहनकर मेरे साथ कपड़े खरीदने चलो। शाह एन ने सोचा, बाहर जाने के लिए यह पहनूं। ज़ो ने कहा, तुम ड्रेस में बहुत प्यारे लगते हो और तुम्हारी आवाज़ भी बहुत प्यारी है, कोई नहीं जान पाएगा कि तुम लड़के हो। शाह एन ने कहा, तुम्हें लगता है कि कोई भी लोलिता पहन सकता है, है ना? माफ करना, मुझे कुछ काम है, मैं जा रहा हूँ। ज़ो ने शाह एन को पुकारा।
लेकिन शाह एन घर से बाहर चला गया। जो उदास हो गया और उसने एक नोट देखा जिसमें शाह एन ने लिखा था, देखभाल के लिए धन्यवाद और नाक के लिए माफ करना, मैं तुम्हारे साथ अस्पताल नहीं जा सकता, लेकिन मैं अस्पताल का बिल चुका सकता हूँ। जो ने सोचा, शाह एन की हैंडराइटिंग भी बहुत प्यारी है। दूसरी ओर शाह एन ने सोचा, मुझे नहीं पता था कि उसे लोलिता इतना पसंद है, मुझे लगा कि महिलाओं के कपड़े पहनना अजीब है, लेकिन एक लोलिता प्रेमी के रूप में वह मुझसे भी अजीब है। उसका फोन बजने लगा, लेकिन शाह एन दिवास्वप्न में खो गया, जैसे जुओ उसके साथ खेलना चाहता था और उसने देखा कि जुओ ने उससे अपने फोन में जोड़ने को कहा। मुझे क्या करना चाहिए? मैं डर रहा हूँ।